तेईस जून के श्रोतान में आप सबका स्वागत है। परमपिता परमात्मा आज के वरदान में कहते हैं कि मधुरता द्वारा मतलब स्वीटनेस द्वारा बाप की समीपता का साक्षात्कार कराने वाले महान आत्मा भवा। मधुरता से महानता और परमात्मा की हम साक्षात्कार करा सकते हैं उससे। Because आज दुनिया में स्वीटनेस नाम की चीज़ नहीं रही है। तो जिन बच्चों के संकल्प में भी मधुरता, संकल्प में सिर्फ़ बोल से नहीं, क्योंकि यहाँ पे कुछ और हो सकता है और बोल में कुछ और हो सकता है, इसलिए परमात्मा कहते हैं दोनों को मैच करना है। जिन बच्चों के संकल्प में भी मधुरता, बोल में भी मधुरता, भी को आप थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि भी बोल रहे हैं परमात्मा, इसका मतलब सिर्फ़ बोल में नहीं, संकल्प में भी होना चाहिए और बोल में भी होना चाहिए, और कर्म में भी मधुरता है, थर्ड चीज़, वही बाप के समीप है। तो संकल्प में कुछ और है ना, संकल्प में आप किसी से फ्रस्ट्रेटेड हैं, गुस्से में हैं, मुख से सिर्फ़ प्यार से बात करें अपना काम निकलवाने के लिए, और कर्म भी आप थोड़ा सा स्वीटली दिखा रहे हैं करते हुए, वही होगी बात, एंड तो वो बाप के समीप नहीं हो सकते हैं कि डुअलिटी होगी। परमात्मा सिंगुलैरिटी में है, परमात्मा एक है, सत्यम शिवम सुंदरम, सत्य है, और हमें भी उनके साथ में सच्चा बनकर रहना है। इसलिए बाप भी उन्हें रोज़ कहते हैं मीठे मीठे बच्चे। मुरली में आता है ना, मीठे मीठे बच्चे, तो मुरली उनको अच्छी लगती है सुनने में, जो कि अंदर बाहर एक जैसे हों, इसलिए उनको मुरली के साथ भी प्यार रहता है। और बच्चे भी रिस्पॉन्ड देते हैं मीठे मीठे बाबा। तो यह रोज़ का मधुर बोल मधुरता संपन्न बना देता है। अगर आप किसी से सुनो मीठे बच्चे मीठे बच्चे मीठे बच्चे, कोई आपको अगर प्यार से बोले मीठे बच्चे मीठे बच्चे मीठे बच्चे, और आप हर दिन ये चीज़ सुनते रहो तो आप एक दिन मीठा बनना शुरू हो जाओगे। लेकिन अगर आप मुरली ही नहीं सुनोगे तो फिर मीठे बच्चे मीठे बच्चे से नहीं सुनाई देगा, तो आपको हमेशा लगेगा कि मैं जो हूँ जैसी हूँ, कड़वा हूँ कड़वा हूँ, जो भी हूँ, मेरे में ये विकार हैं, ये कमी कमज़ोरी है, तो फिर आपका फोकस मीठे बच्चे पे नहीं जाएगा, आपका फोकस जाएगा आपकी कमी कमज़ोरी पर। तो यह रोज़ का मधुर बोल मधुरता संपन्न बना देता है। ये सुनना ही सिर्फ मीठे बच्चे, हम रिस्पॉन्ड करते हैं जी बाबा, जी मीठे बाबा, तो इससे भी अगर हम इसको एक्सेप्ट करते हैं तो हमारे अंदर परिवर्तन आना शुरू होता है। इसलिए मुरली सुनने का बहुत फ़ायदा होता है। ऐसे मधुरता को प्रत्यक्ष करने वाली श्रेष्ठ आत्माएँ ही महान हैं। मधुरता ही महानता है, मधुरता नहीं तो महानता का अनुभव नहीं होता। फिर आप जितना भी आप किसी को ज्ञान दें, अगर आपके अंदर स्वीटनेस नहीं है तो उनको असर नहीं पड़ेगा। सिंपल बात है। इसके लिए हमें भी प्रैक्टिस करनी है, मुझे भी प्रैक्टिस करनी है इसकी। omshanti.